अगर आपके घर वाले आपसे हमेशा ये कहते हैं कि कुछ नया बनाओ, अलग बनाओ, टेस्टी बनाओ, तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। ये रेसिपी आपके घर वालों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। ये एक बहुत ही पॉपुलर स्ट्रीट फूड है जिसका नाम है Afghani soya chaap या जिसको हम malai soya chaap भी कहते हैं, और इसको बनाना बहुत ही सिंपल है। सारी रेसिपी मैं आपको एकदम ही स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा ताकि आप भी घर पर एकदम परफेक्ट soya chaap बना सके। इसको बनाने के लिए पहले हमें इसका एक मैरिनेशन बनाकर रेडी करना पड़ेगा, जिसके लिए हमें यहाँ पर चाहिए एक कप जितना दही। दही को एक बोल में ट्रांसफ़र कर लीजिए। फिर हमें यहाँ पर चाहिए आधा कप काजू का पेस्ट। इस काजू की पेस्ट को बनाने के लिए मैंने तकरीबन 20 से 25 काजू का इस्तेमाल किया था और उसको दूध में मिक्स करके उसे ब्लेंड कर लिया। फिर हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़ी चम्मच अदरक, लहसुन और हरे मिर्च की पेस्ट। इसी के साथ इसमें जाएगा दो बड़ी चम्मच मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच गरम मसाला और आधा छोटी चम्मच चाट मसाला। मैंने ये घर का बना हुआ चाट मसाला और गरम मसाले का इस्तेमाल किया हुआ है, और अगर आपको भी जानना हो कि घर पर एकदम ही परफेक्ट गरम मसाला और चाट मसाला कैसे बनता है तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताइएगा, मैं उसके वीडियो के लिंक आपके साथ ज़रूर शेयर कर दूंगा। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथा छोटी चम्मच काले मिर्च का पाउडर, आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथा छोटी चम्मच काला नमक, फिर एक बड़ी चम्मच कसूरी मेथी को हम हाथों में लेकर इसे क्रश करके इसमें ऐड कर लेंगे। फिर हमें यहाँ पर इसमें ऐड करनी है आधा कप क्रीम। आप चाहो तो घर की मलाई का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और आखिर में हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथा छोटी चम्मच जितना नमक। अब बस इन सभी को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसका एक स्मूथ मैरिनेशन बनाकर रेडी करेंगे। चलिए जब तक हम इसको मिक्स कर रहे हैं तब तक फटाफट मुझे कमेंट्स में ये बताइए कि आप इस वीडियो को कौन से शहर से देख रहे हैं। soya chaap के लिए ये जो मैरिनेशन बना रहे हैं ये थोड़ा सा पतला ही होता है ताकि जो चाप है वो उस मैरिनेशन को अच्छे से एब्जॉर्ब कर सके और अंदर से एकदम जूसी बन सके। चलिए ये जो हमारा Afghani malai soya chaap का जो मैरिनेशन है ये रेडी हो चुका है और देखा ना आपने कि इसको बनाना कितना सिंपल था। इस टाइम पर ये जो मैरिनेशन है ये ऐसे ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, लेकिन इसके फ्लेवर में चार चांद लाने के लिए हमें एक और चीज़ करनी पड़ेगी। जो मार्केट में हम soya chaap या पनीर टिक्का खाते हैं वो तंदूर के अंदर बनाया जाता है या फिर कोयले के ऊपर सेका जाता है, तभी उसका वो एकदम ही मस्त स्मोकी सा फ्लेवर आता है। तो वैसा ही फ्लेवर लाने के लिए हमें यहाँ पर क्या करना है कि एक कोयला लेना है, इस कोयले को हम गैस के ऊपर रखेंगे और इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। ये स्टेप वैसे ऑप्शनल है, अगर आपके पास कोयला घर पर नहीं है तो आप इसे स्किप करोगे तो भी चलेगा, लेकिन मैं रेकमेंड करूँगा कि आप एक बार इसे इस तरह से ज़रूर ट्राई करिए। ट्रस्ट मी, आपके soya chaap के अंदर आना चार चांद लग जाएंगे। कोयले को आपको हर तरफ से एकदम ही गर्म कर लेना है, उसमें से इस तरह से धुआं आना चाहिए। अब जो हमारा मैरिनेशन था उसके अंदर आपको इस तरीके का एक बोल रखना है और इस बोल के अंदर हम इस कोयले को रख देंगे। फिर हमें इस गरम-गरम कोयले के ऊपर थोड़ा सा घी ऐड करना है और इसको हम तुरंत बंद कर देंगे ताकि जो सारा धुआं है वो इसके अंदर ही रहे।
अगर आपके लिड में इस तरीके का एक होल है तो आप इसको लौंग से या फिर आटे से ढक सकते हो ताकि इसका जो धुआं है वो बाहर ना निकल जाए। अब हमें इसको इस तरह से ढक कर साइड पर तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही रखना है और उसके बाद हम इसको खोलेंगे। इस कोयले के धुएँ की वजह से ही है ना हमारे मैरिनेशन के अंदर वो तंदूर वाला टेस्ट आएगा। अब आप चाहो तो इस कोयले को साइड पर निकाल लीजिए और ये हमारा एकदम ही टेस्टी Afghani Malai chaap का जो मैरिनेशन है ये भी रेडी हो चुका है। तो अभी फ़िलहाल हम इसको साइड पर रखेंगे और अब हमें यहाँ पर चाहिए soya chaap. ये soya chaap मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। ये इस तरीके के एक टिन में आता है या फिर पैकेट्स में आता है। ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है, लेकिन मैं हमेशा जो soya chaap यूज़ करता हूँ वही मैं आपको इसमें दिखा रहा हूँ। हम जो रास्तों पर जो soya chaap खाते हैं वो अक्सर मैदा से बने हुए रहते हैं, लेकिन ये जो soya chaap है ये सोया फ्लावर और गेहूं के आटे से बना हुआ है। सबसे पहले हमें इसमें से ये जो लिक्विड है इसको निकाल लेना है। ये ब्राइन है यानी कि नमक वाला पानी है, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है तो इसको हम साइड पर निकाल लेंगे। अब ये जो soya chaap है इसको हमें पानी में दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेना है। ये soya chaap दिखने में नॉनवेज जैसा लगता है, लेकिन ये नॉनवेज नहीं होता है, ये प्योर वेज ही होता है। ये सोया फ्लावर और गेहूं के आटे से बनाया हुआ रहता है। इस soya chaap को हम पानी में पहले दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे और इसको वॉश करने के बाद उसके कपड़े के ऊपर बिछा लीजिए और इसको अच्छे से ड्राई कर लीजिए। इसको हम ड्राई इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बाद में हमें इसको फ्राई करना है और अगर ये गीला गीला होगा और हम इसको फ्राई करने जाएंगे तो तेल की छींटें बाहर गिर सकती है। इसको ड्राई करने के बाद हमें इसके अंदर की ये जो स्टिक है इसको बाहर निकाल लेनी है। आप चाहो तो उनको स्टिक्स के साथ ही फ्राई कर सकते हो, लेकिन मैं हमेशा बिना स्टिक के ही फ्राई करता हूँ। चलिए इसी तरह से मैंने सारी स्टिक्स इसमें से निकाल ली है। तो अब इस soya chaap को हम पीसेस में कट करेंगे। तो आपको इसको कितना बड़ा या कितना छोटा रखना है उस अनुसार आप इसको कट कर सकते हो। आज तो हम ये Afghani Malai soya chaap बना रहे हैं, लेकिन इसके अलावा आपको और कौन सी कौन सी रेसिपीज़ देखनी है ये आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताइएगा ताकि मैं आपके साथ वो भी रेसिपी शेयर कर सकूँ। चलिए सारे पीसेस को मैंने कट कर लिया है और साइड पर मैंने तेल को गर्म करने के लिए रख दिया था। तो जब तेल मीडियम गर्म हो जाए तब हमें इनको फ्राई करना है। एक चीज़ का यहाँ पर ध्यान रखें कि तेल का तापमान बहुत गर्म नहीं होना चाहिए। अगर तेल बहुत ही गर्म होगा तो ये जो soya chaap है ये फटाफट से कलर पकड़ लेंगे, लेकिन क्रिस्पी नहीं बन पाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। फिर खाने में भी आपको मज़ा नहीं आएगा और अंदर से एकदम ही कच्चा कच्चा फील होगा। तो इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि जो तेल है वो मीडियम गर्म ही होना चाहिए। आपकी कढ़ाई या पैन में एक साथ जितने soya chaap आ सकते हैं उतनों को आप एक साथ फ्राई कर सकते हो। और फिर हमें इनको मीडियम फ्लेम पर ही तब तक फ्राई करना है जब तक एकदम ही क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। इसको अच्छे से फ्राई होने में तकरीबन पाँच से सात मिनट तो आराम से लग जाएगी। थोड़ी थोड़ी देर बाद आप इसको पलटते भी रहिएगा, तो इसको एक चम्मच की सहायता से एकदम ही हल्के हल्के हाथों से आप घुमाते रहिएगा। soya chaap को हम फ्राई इसलिए करते हैं ताकि क्रिस्पी भी लग सके, प्लस उसका जो टेक्सचर है वो थोड़ा सा रफ हो जाए। और जब टेक्सचर रफ हो जाएगा तो उससे क्या होगा कि जो मैरिनेशन है वो इसके ऊपर अच्छे से चिपक पाएगा। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि इसका जो रंग है ये थोड़ा सा चेंज होना शुरू हो चुका है, ये लाइट ब्राउन होने लगा है। तो हमें इसको थोड़ी देर के लिए और फ्राई करना है जब तक ये और गोल्डन नहीं हो जाता।
अगर आपको ये Afghani Malai soya chaap की रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट्स में हर बार की तरह यम्मी लिखना मत भूलिएगा। चलिए, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि जो soya chaap है ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, काफ़ी बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर भी आ चुका है इसके ऊपर। तो बस हम इसको साइड पर निकाल लेंगे। अब बस इस soya chaap को और मैरिनेशन को हमें एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब आपको यहाँ पर इस तरीके का एक स्क्यूअर लेना है। आप चाहो तो बैम्बू स्टिक का भी इस्तेमाल कर सकते हो और अगर आपके पास इस तरीके का एक स्क्यूअर ना हो तो आप इसको पैन में भी बना सकते हो। अब साइड पर मैंने प्याज और शिमला मिर्च को कट करके रखा हुआ था, इसको मैंने इस तरह से क्यूब्स में काटा हुआ है। तो स्क्यूअर में हम पहले शिमला मिर्च और प्याज को रखेंगे और उसके बाद इसमें एक एक करके soya chaap को एकदम ही आराम से ऐड करते जाएंगे। ये जो स्क्यूअर की जो नोक होती है वो बहुत ही ज़्यादा शार्प होती है, तो एकदम ही संभाल कर इसको इसमें ऐड करिएगा। आपके स्क्यूअर में एक साथ जितने soya chaap आ सकते हो उतने आप ऐड कर सकते हो और ऊपर वापस हमें एक प्याज और शिमला मिर्च की स्लाइस रखनी है। अब आप हाथों में हल्का सा मैरिनेशन ले लीजिए और उसको वापस इसके ऊपर थोड़ा सा स्प्रेड कर लीजिए। इस टाइम पर आप चाहो तो प्याज और शिमला मिर्च को भी मैरिनेट कर सकते हो। अब अगर आपके पास तंदूर हो या बारबेक्यू स्टैंड हो तो उसमें आप इसको सेक सकते हो, लेकिन अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसको इस तरह से गैस पर भी सेक सकते हो। गैस की फ्लेम को आपको मीडियम या फिर हाई पर रखना है और इसको हम तब तक सेकेंगे जब तक इसके ऊपर चार मार्क्स नहीं आ जाते। जब आप इसको सेक रहे हो तो इसको थोड़ी थोड़ी देर बाद घुमाते भी रहिएगा ताकि ये एक जगह से जल ना जाए। इसको आप कुछ कुछ सेकंड्स में घुमाते रहिए ताकि ये हर तरफ एक समान सेक सके और एक जैसा कलर हर तरफ आ सके। चलिए, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि इसको मैंने सेक लिया है और इसके ऊपर हल्के से चार्ट मार्क्स आ चुके हैं। तो अब आप चाहो तो इसके ऊपर हल्का सा बटर लगा सकते हो और बटर लगाने के बाद हम इसको कुछ सेकंड्स के लिए और सेकेंगे। चलिए, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि हमारा ये जो malai soya chaap है ये बहुत ही अच्छे से सेक चुका है और इसी तरह से आपको बाकी सभी को भी सेक कर रेडी कर लेना है। आप चाहो तो उनको ऐसे ही खा सकते हो या फिर आप एक और चीज़ कर सकते हो और वो ये है कि इसको आप एक बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लीजिए। फिर इसके ऊपर आपको ऐड करना है थोड़ा सा मेल्ट किया हुआ बटर। अब क्योंकि ये malai chaap है तो ऑब्वियसली इसके अंदर मलाई तो जाएगी ही, तो मैंने यहाँ पर तीन से चार बड़े चम्मच मलाई का इस्तेमाल किया हुआ है। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से प्याज। फिर जो हमने मैरिनेशन बनाया हुआ था उसमें से थोड़ा सा मैरिनेशन हम इसके अंदर ऐड करेंगे और आखिर में इसमें धनिया और हल्का सा चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे और बस इन सभी को हमें एक बार मिक्स कर लेना है। और ये हमारा एकदम ही street style Afghani malai soya chaap बनकर रेडी हो चुका है। बनाने में एकदम ही ये सिंपल है और खाने में ये एक नंबर बनता है। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। I am hundred percent sure कि आपको और आपके घर वालों को ये बहुत ही पसंद आएगा और आप इसे बार बार बनाकर खाओगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।